हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करते हैं आप अच्छे होंगे। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे बीए यानी कि हिंदी BA 5th semester, क्या दिया है, हिंदी BA 5th semester के महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यानी कि paper 1 Hindi BA 5th semester paper first का महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो आपके पेपर का नाम क्या है, साहित्य शास्त्र और हिंदी आलोचना का जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपको इस वीडियो के माध्यम से बताया जाएगा, ताकि आप अपने 5th semester के एग्जाम में अच्छे से अच्छे नंबर्स ला सकें। तो इसमें पहला क्वेश्चन दिया है, सबसे पहले आपको अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन करने होंगे जो कि 2 3 4 नंबर के होंगे। तो इसमें खंड अ में क्या दिया गया है क्वेश्चन, तो पहला क्वेश्चन है भरत मुनि के आधार पर, यानी कि भरत मुनि के अनुसार या आधार पर, भरत मुनि के <coughs> अनुसार रसों की संख्या कितनी है, नाम लिखना है। भरत मुनि के आधार पर यानी कि भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या को हमें बताना है और उनके नाम लिखनी है। तो और नेक्स्ट क्वेश्चन यानी प्रश्न ख दिया है, काव्य गुणों की संरचना कितनी है। हमें काव्य गुणों की संरचना के बारे में बताना है और सभी को यानी कह दिया है सभी को नाम सहित स्पष्ट करना है, यानी कि हमें जो काव्य के गुण हैं उनकी एक एक संरचना को बताना है और उनके सभी के नाम लिखने हैं बारी बारी से। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, रूपक के प्रमुख भेदों के नाम लिखिए। तो हमें रूपक के प्रमुख भेदों के नाम लिखना है। क्या लिखना है? रूपक के प्रमुख यानी रूपक अलंकार के जितने भी भेद होते हैं रूपक के, उनके हमें भेदों के नाम लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काव्य हेतु क्या है? काव्य <coughs> सॉरी तबीयत थोड़ी डाउन है हमारी। तो काव्य हेतु क्या है अर्थ सहित समझाना है हमें। क्या है? काव्य हेतु क्या है हमें को अर्थ सहित समझाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रीति सिद्धांत के प्रवर्तक का नाम लिखना है हमें। जो रीति सिद्धांत है इसको किसने यानी कि लाया था, यानी कि रीति सिद्धांत के प्रवर्तक पिता जन्मदाता का हमें नाम लिखना है। और खंड ख, खंड सॉरी खंड ब में हमें क्या आ जाता है, खंड ब में हमें लघु उत्तरी यानी कि जो शॉर्ट क्वेश्चन है उससे थोड़ा और ज़्यादा क्वेश्चन यानी कि ज़्यादा आंसर लिखना पड़ेगा। तो पहला क्वेश्चन है इसमें काव्य प्रयोजन क्या है। काव्य प्रयोजन क्या है उदाहरण सहित परिभाषित करना है। क्या काव्य प्रयोजन के बारे में बताना है और उसका एक उदाहरण सहित में व्याख्या करना है। तो इसको लगभग हमें शायद 200 से या 300 वर्ड में लिखना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शब्द शक्तियों को अर्थ और उदाहरण सहित परिभाषित करना है हमें। जो शब्द शक्तियां हैं उसको हमें अर्थ और उदाहरण सहित परिभाषित करना है। और अगला क्वेश्चन है उसी का लघु उत्तरी का प्रश्न ग, तो मनोविश्लेषणवाद क्या है स्पष्ट करना है। क्या हमें मनोविश्लेषणवाद क्या है उसे हमें स्पष्ट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नई समीक्षा को परिभाषित कीजिए। नई समीक्षा को हमें परिभाषित करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामचंद्र शुक्ल की आलोचना दृष्टि क्या है, विस्तार से हमें समझाना है। जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं उनकी जो आलोचना दृष्टि है उसके बारे में विस्तार से समझाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काव्य का स्वरूप को अर्थ सहित परिभाषित कीजिए। जो हमारा काव्य का स्वरूप है उसको हमें अर्थ सहित परिभाषित करना है। एक उदाहरण भी लिख देंगे तो एग्जामिनर अच्छा नंबर देगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः, तो मार्क्सवाद क्या है स्पष्ट करना है। मार्क्सवाद क्या है इसके बारे में आपको स्पष्ट करना है। तो गाइस वीडियो में <coughs> वीडियो में बने रहिए, आपको लास्ट में बताया जाएगा आपको बीए एग्जाम में सबसे पहले कौन सा क्वेश्चन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है खंड स यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, केवल दो प्रश्न करने होते हैं इसमें, जो कि बीस नंबर का रहता है। तो यह सभी कॉलेजों के लिए वीडियो है। Hindi BA 5th semester paper first, साहित्य शास्त्र और हिंदी आलोचना, इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो पहला क्वेश्चन है इसमें दीर्घ का, अलंकार सिद्धांत का अर्थ और परिभाषा एवं उदाहरण सहित विस्तृत वर्णन करना है। क्या करना है? अलंकार सिद्धांत का <coughs> अलंकार सिद्धांत क्या है उसका अर्थ और परिभाषा एवं उदाहरण सहित हमें व्याख्या करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अरस्तु के अनुकरण, अरस्तु के अनुकरण सिद्धांत को उदाहरण देते हुए सिद्ध करना है हमें, यानी कि अरस्तु का जो हमारा अनुकरण का सिद्धांत है उसको हमें उदाहरण सहित सिद्ध करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रस सिद्धांत का अर्थ और परिभाषा एवं उदाहरण सहित विस्तार से वर्णन करना है। यदि आप दीर्घ उत्तर यानी कि दीर्घ प्रश्न को यदि आप कर लेते हैं तो आपको जो शॉर्ट क्वेश्चन है और जो वेरी शॉर्ट क्वेश्चन है आप उसे आसानी से कर सकते हैं। तो रस सिद्धांत का अर्थ और परिभाषा एवं उदाहरण सहित विस्तार से हमें वर्णन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिचर्ड का संप्रेषण सिद्धांत को उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए या समझाइए। रिचर्ड का जो संप्रेषण का सिद्धांत है उसको हमें उदाहरण सहित स्पष्ट करना है या हमें समझाना है। तो I hope यह महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। तो यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में आपसे।